भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। वीरेंद्र जी, दो रिपोर्ट हमारे पास आ चुकी हैं अब तक, मैं आपका कमेंट्स जानना चाहता हूं।
ब्रजेश जी, ये चुनाव है, यहाँ पर तो निर्दलीय भी जीतने का दावा करता है। आज ये पार्टियां अगर जीतने का दावा कर रही हैं तो क्या बुरा है। 2017 के एग्जिट पोल जब आया था तो जो 325 सीट पाया उसको भी नहीं एतबार था, भाजपा को भी। एग्जिट पोल कितना सही होगा कितना गलत होगा इसका कोई आकलन नहीं है। कोई अंदर की बात लेके आ रहा है, कोई बाहर की बात लेके आ रहा है।
जी।
अब जब इतनी तेज अगर आंधी थी तो किसी को वो आंधी दिखी क्यों नहीं?
हम्म।
ये सब अखाड़ा के लत मरुआ है, इनको चाहे जब लात मार के निकाल दो, ये पहलवान बनने आए थे जनता के बीच में। ये प्रदेश का चुनाव UTTAR PRADESH की एक नई दिशा के लिए आज मतदान हुआ है।
हम्म। हम्म।
ये एग्जिट पोल फाइनल परिणाम नहीं है, फाइनल परिणाम 10 मार्च को आएगा। और ये जो जीत हार का दावा कर रहे हैं लोग, ये लोग जानते हैं कि माहौल बनाए रखो, खाली ताली पीटने वाले ज्यादा जुट जाएंगे।
हम्म।
आज जो हाल है, 7 जनवरी से जिस चीज की शुरुआत हुई थी, 7 मार्च को आज समापन हो गया उसका। 2 महीने का अभियान चला। ये गर्मी, सर्दी, ठंडी, धुआं, धक्कड़, ये कहाँ गया? ये UTTAR PRADESH में भ्रष्टाचार, ये ब्यूरोक्रेसी का बेलगाम, ये UTTAR PRADESH में सुशासन, ये बुलडोजर, ये हिंदू और मुस्लिम, ये सब कहाँ गया? कि इन सब चीजों पर चुनाव हुआ? क्या UTTAR PRADESH की जनता ने शिक्षा, कोरोना, बेहतर भविष्य, रोजगार, नौजवान, ये सब कहाँ वोट दे के आए हैं?
जी,
इन्होंने किसकी सरकार चुनी है? ये UTTAR PRADESH की 10 तारीख को पता चलेगा।
जी वीरेंद्र जी, थोड़ा वक्त का अभाव है।
आप
जी,
वक्त का अभाव जरूर है, लेकिन जो लोग बैठे हैं आज सरकार बनाने के फेर में, वो चौंकने लगे हैं बेवक्त की हवा से भी, जो कह रहे थे कि डरते नहीं खुदा से भी।
हम्म।
ब्रजेश जी, ये मतदाताओं का 2 महीने से पैर छू रहे थे।
<laughs> जी।
दुख इस बात का है कि अब ये देखना भी पसंद नहीं करेंगे। इन लोगों ने चुनाव खत्म करा लिया, उल्लू सीधा हो गया, मामला हल हो गया। अब जीत हार पे 5 साल मौज करने की तैयारी है। बहरहाल मेहमानों को टिकाने वाला UTTAR PRADESH, बाहर से तमाम लोग आए थे, अब वो अपने अपने घरों को रवाना हो गए हैं। एक साहित्यकार ने लिखा है कि सच कहूं तो मुझको ये उन्मान बुरा लगता है और जुल्म सहते हुए इंसान बुरा लगता है। और किस कदर हो गई मसरूफ ये दुनिया अपनी कि एक दिन ठहरे तो मेहमान बुरा लगता है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका वीरेंद्र जी, और बाकी मेहमानों का भी मैं बहुत आभार प्रकट करता हूं कि आप सबने अपना अपना कीमती वक्त आज की परिचर्चा के लिए निकाला।